नमस्ति दोस्तों, दोस्तों प्रस्तु थे जंगल के दावेदार उपन्यास में बिर्षा मुंडा का चरित्र चित्रन बिर्षा मुंडा, 15 नवंबर 1875 से 9 जून 1900, एक भारतिय आधिवासी, स्वतंतरता सेनानी और मुंडा जन्जाती के लोगनायक थे उन्होंने ब्रिटिस राज के दोरान 19 वी शताबदी के आंत में बंगाल प्रेजिडेंसी, अब जारखंड में हुए एक आधिवासी धार्मिक सहस्त्राबदी आंदोलन का नेतरत्व किया जिससे वहे भारतिय स्वतंतरता अंदोलन के इतिहास में एक महत्तो पूर्ण व्यक्ति बन गए भारत के आधिवासी उन्हें भगवान मानते हैं और धर्तियाबा के नाम से भी जाना जाता है आरंबिक जीवन बिर्शा मुंडा का जन्म मुंडा जन्जाती के गरीप परिवार में पिता सुगना मुंडा और माता कर्मी मुंडा के सुपूत्र रूप में 15 नवंबर 1975 को जारखंड के खूटी जिले के उली हातु गाउं में हुआ था सालगा गाउं में प्रारंबिक पढ़ाई के बाद उन्होंने चाई बासा, जी इल, चार्ज, गोस्नर एवं जिलकल लुथार विद्याले से आगे की सिक्षा ग्रहन की मुंडा विद्रों का नेत्रित्व, 1858 से 1894 में का सरदारी अंदोलन बिर्सा मुंडा के उल गुलान का आधार बना, जो भूमिज सरदारों के नेत्रितों में लड़ा गया था 1894 में सरदारी लड़ाई मजबूत नेत्रित्व की कमी के कारण सफल नहीं हुआ, जिसके बाद आदिवासी बिर्सा मुंडा के विद्रों में शामिल हो गए एक अक्टूबर 1894 को बिर्सा मुंडा ने सभी मुंडाओं को एकत्रू कर अंग्रेजों से लगान कर माफी के लिए अंदोलन किया जिसे मुंडा विद्रो या उल गुलान कहा जाता है 1895 में उन्हें गरिफतार कर लिया गया और हजारी बाग केंद्रिय कारागार में दो साल के काराबास की सजा दिये गई लेकिन बिर्सा और उसके सीशों ने शेत्र की आकाल पीडित जनता की सहेता करने की ठान रखी दी और जिससे उन्होंने अपने जीवन काल में ही एक महा पुरुष का धर्चा पाया उन्हें इस इलाके के लोग धर्तियाबा के नाम से पुकारा और पूझा करते थे उनके प्रभाव की वर्धी के बाद पूरे इलाके में मुंडाओं में संगटित होने की चेतना जागी विद्रोह में भागीदारी और अंत 1897 से 1900 के बीच मुंडाओं और अंग्रेज सिपाहियों के बीच युद होते रहे और बिर्षा और उसके चाहने वाले लोगों ने अंग्रेजियों की नाक में दम कर रखा था आगस्त 1897 में बिर्षा और उसके 400 सिपाहियों ने तीर कमानों से लैस होकर खूटी थाने पर धावा बोला 1898 में तंगा नदी के किनारे मुंडाओं की भिढंत अंग्रेज सेनाओं से हुई जिसमें पहले तो अंग्रेजी सेना हार गई लेकिन बाद में उसके बदले उस इलाके के बहुत से आदिवासी नेताओं की गिर्फतारियां हुई जनवरी 1900 डोंबारी पहाड पर एक और संगर शुआ था जिसमें बहुत सी ओरतें वह बच्चे मारे गए थे उस जगहें बिर्षा अपनी जन सभा को संबोधित कर रहे थे बाद में बिर्षा के कुछ सीशों की गिर्फतारियां भी हुई अंत में स्वेम बिर्षा भी तीन फरवरी 1900 को चकरधरपूर के जम कोपाई जंगल से अंग्रेजों दुवारा गरिफतार कर लिया गया बिर्षा ने अपनी अंतिम सांसे नो जून 1900 इस्वी को राची की कारागार में ली कहा जाता है कि उनको अंग्रेजों दुवारा जहर देकर मारा गया लेकिन उसकी मृत्यू का कारण हैजा बताया गया आज भी बिहार, उडिशा, जहारखंड, चतिसगड और पस्चिम बंगाल के आदिवासी इलाकों में बिर्षा मुंडा को भगवान की तरह पूजा जाता है बिर्षा मुंडा मात्र 25 वर्ष की उमर में शहीद हो गया अंग्रेजों दुवारा कहा जाता है कि अंग्रेजों ने उसकी मूद का कारण हैजा बताया परन्तु लोग मानते हैं कि उसको जहर देकर मारा गया था बिर्षा मुंडा की समादी राची में कोकर के निकट, डिस्टिलरी पूल के पास तित है वहीं उनका स्टेचू भी लगा है उनकी सम्रती में राची में बिर्षा मुंडा केंद्रिय कारागार तथा बिर्षा मुंडा अंत्र राश्ट्रिय विवान सेत्र भी है 10 नवेंबर 2021 को भारत सरकार ने 15 नवेंबर यानि बिर्सा मुंडा की जैनती को जन जातिय गोरव दिवस के रूप में मनाने की घोशना की जन जातिय गोरव दिवस भारत सरकार के किंद्रिय मंत्रि मंदल द्वारा 10 नवेंबर 2021 को आयोजित बैठक में आदिवासी स्वतंतरता से नानियों के योगदान को याद करने के लिए बिर्सा मुंडा की जैनती 15 नवेंबर को जन जातिय गोरव दिवस के रूप में घोशित किया है इस दिन को भारत के एक वीर स्वतंतरता से नानि को याद किया जाता है बिर्सा मुंडा का जन मुंडा जन जाती है गरीप परिवार में पिता सुगना मुंडा और माता कर्मी मुंडा के सुपुत्र रूप में 15 नवेंबर 1875 को जार खंड के खूटी जी लेके उली हातु गाउं में हुआ था सालगा गाउं में प्रार्णबिक पढ़ाई के बाद इन्होंने चाई बासा, G.E.L. चार्च, गोस्नर एवं जिलकल लुथार विद्याले से आगे की सिक्षा ग्रहन की बिर्षा का दावा है कि इश्वर का दूद और एक नए धर्म के संस्थापक ने मिशन के प्रतित किया है उनके संपरदाय में भी इसाई धर्म से प्रेरित थे, जादातर सरदार उनकी सरल व्यवस्था को चर्च के खिलाब निर्देशित किया गया था जिसने कर लगाया था और एक भगवान की अवधार्णा ने अपने लोगों से अपील की जिन्होंने अपने धर्म और आर्थिक धर्म के मरहम लगाने वाले एक चमतकार कार्य करता और एक प्रचारक को तथ्यों के सभी अनुपात से फिल दिया मुधास, औरेंस और खरिया नए भविशे द्वक्ता को देखने के लिए चालाक के पास आए और उनकी बिमारियों से ठीक हो जाए परामों में बारबरी और चचेरी तक ओरोन और मुन्डा आबादी दोनों ही बिरसाइटी बन गए समकालिन और बाद में लोग गीत अपने लोगों पर बिरसा के जवर्दस्त प्रभाव, उनकी आगमन और उनके आगमन पर उमीदों को स्मन करते हैं धर्तियावा का नाम हर किसी के होट पर था सदानी में एक लोग गीत ने दिखाया कि जाती हिंदूओं और मुस्लिमों की तर्ज पर पहला प्रभाव, कटोती भी धर्म के नए सूर्य की ओर आते हैं बिर्सा मुंडा ने आदिवासी लोगों को अपने मूल पारंपरिक आदिवासी धार्मिक व्यवस्ता खा पीछा करने की सलह दी उनकी सिक्षाओं से प्रभावित वह आदिवासी लोगों के लिए एक भविश्य वक्ता बन गया और उन्होंने उनके आशिरवाद मांगे बिर्सा मुंडा एक आदिवासी नेता और लोक नायक थें ये मुंडा जाती से समधिते वर्तमान भारत में राची और सिही भूमी के आदिवासी बिर्सा मुंडा को अब बिर्सा भगवान कहकर याद करते हैं मुंडा आदिवासीों को अंग्रेजों के दमन के विरुद खड़ा करके बिर्सा मुंडा ने ये सम्मन आरजित किया था उननिस्वी सदी में बिर्सा भारतिये स्वतंतर्ता अंदोलन के एतिहास में एक मुखे कड़ी साबित हुए थे बिर्सा मुंडा का परिवार वैसे तो गुमककर जीवन वैतित करता था लेकिन उनका अधिकांश बच्पन चलककर में बीता था बिर्सा बच्पन से अपने दोस्तों के साथ रेत में खेलते रहते थे और थोड़ा बड़ा होने पर उन्हें जंगल में बेड़ चराने जहना पड़ता था जंगल में बेड़ चराते वक्त समय वैतित करने के लिए बासुरी बजाया करते थे और कुछ दिनों में बासुरी बजाने में उस्ताद हो गए थे उन्होंने कद्दू से एक-एक तार वाला वादक यंत्र तुईला बनाया था जिसे भी वो बजाया करते थे उनके जीवन के कुछ रोमांचक पल अखारा गाउं में बीते थे गरेबी के इस दोर में बिर्षा मुंडा बिर्षा को अपने मामा के गाउं आयू भातु भीज दिया गया आयू भातु में बिर्षा दो साल तक रहे और वहां के स्कूल में पढ़ने गए थे बिर्षा पढ़ाई में बहुत उश्यार थे इसलिए स्कूल चलाने वाले जैपाल नाग ने उन्हें जर्मन मिशन स्कूल में दाखिला लेने को कहा अब उस समय क्रिश्चिनियत स्कूल में परवेश लेने के लिए इसाई धर्म अपनाना ज़रूरी हुआ करता था तो बिर्शा ने धर्म परिवर्तन कर अपना नाम बिर्शा डेविड रख दिया जो बाद में बिर्शा दाउद हो गया था जन समानने का बिर्शा में काफी दड़ विश्वास हो चुका था इससी बिर्शा को अपने परभाव में वर्दी करने में मदद मिली लोग उनकी बाते सुनने के लिए बड़ी संक्या में एकतर्त होने लगे बिर्सा ने पुराने अंध विश्वासों का खंडन किया लोगों को हिंशा और मादक पदार्तों से दूर रहने की सला दी उनकी बातों का परभाव हे पड़ा कि इसाई धर्म स्विकार करने वालों की संक्या तेजी से घटने लगी और जो मुंडा इसाई बन गए थे वे फिर से अपने पुराने धर्म में लोटने लगे